हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में आईटीआई सेकेंड ईयर का ट्रेड प्रैक्टिकल का यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि फ्रेंड्स ये जो आप लोगों का जो क्वेश्चन है ये आपका हर साल आता है और I hope आप लोगों का 2020 में भी आप लोगों का ट्रेड प्रैक्टिकल के एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर आएगा। अगर फ्रेंड्स आप लोगों का ये जो क्वेश्चन है अगर आता है तो आप लोग इसे अपने एग्जाम में फटाक से बना दीजिएगा और अपने कॉपी पर लिख दीजिएगा ट्रेड प्रैक्टिकल के, और आपको नंबर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो को कंप्लीट देखना है, क्योंकि मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने एग्जाम में कॉपी को किस प्रकार लिखेंगे और प्रैक्टिकल को किस प्रकार करेंगे। मैं आप लोगों को बिल्कुल सही जानकारी के साथ आपको बताने वाला हूँ। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे एक लाइक कर लें, और हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, आप लोगों को दबाना है और घंटी वाला आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है, ताकि फ्रेंड्स जब भी मैं स्टडी वाला वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहुँच जाए और वीडियो को जल्द से जल्द देख लें, ताकि आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन आता है तो आपको प्रॉब्लम ना हो, आप लोग फटाक से सॉल्व कर लें। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, सबसे पहले फ्रेंड्स आपका जो प्रैक्टिकल आता है एग्जाम में वही आपका उद्देश्य रहता है, वही आपका ऑब्जेक्ट रहता है। तो आपको सबसे पहले उसी को यहाँ पर लिखना है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं दिया गया है उद्देश्य, जिसे आप लोग अंग्रेजी में ऑब्जेक्ट बोलते हो। तो आपका यहाँ पर उद्देश्य दिया गया है मोटर के प्रचालन के लिए स्वचालित यानी ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग करना। सबसे पहले आप लोग फ्रेंड्स क्वेश्चन को माइंड में बैठाइए कि ये क्या बोल रहा है, जो कि यहाँ पर दिया गया है मोटर को चलाने के लिए, यानी मोटर को चलाने के लिए ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग करना है यहाँ पर। और फ्रेंड्स आपका यही उद्देश्य था, आपको अपने एग्जाम के कॉपी में लिख लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर जो प्रैक्टिकल आप लोग करते हो उसके बारे में यहाँ पर थोड़ा सा परिचय लिखना पड़ता है। तो आपको परिचय किस प्रकार लिखना है यहाँ पर देखिए, परिचय और अंग्रेजी में से आपका होता है इंट्रोडक्शन। तो आपको यहाँ पर परिचय का एक हेडिंग डाल लेना है और उसको उसके बारे में यहाँ पर लिखना है। स्वचालित स्टार डेल्टा स्टार्टर पाँच से बारह दशमलव पाँच अश्व शक्ति यानी एचपी हॉर्स पावर जिसे आप लोग बोलते हो, वही यहाँ पर आपका अश्व शक्ति दिया गया है कि प्रत्यावर्ती धारा एसी मोटर में प्रयोग किया जाता है। मोटर को अब चालू किया जाता है तो स्टार संयोजन में स्टार्ट हो जाती है, परंतु टाइम डिले द्वारा कुछ सेकंड में अपने आप मोटर डेल्टा में संयोजन में चलने लगती है। जैसा कि फ्रेंड्स आपका जो मोटर रहता है, अगर आप लोग ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर में कन्वर्ट करते हैं, उसके साथ साथ आप चलाते हैं स्टार्टर से, तो आपका जो मोटर है वो आपका पहले स्टार्ट होता है तो आपका स्टार कनेक्शन में चलता है। इसके बाद आपका कुछ सेकंडों में ही आपका डेल्टा कनेक्शन में कनेक्ट हो जाता है। तो फ्रेंड्स आपका यही परिचय था।
इसके बाद आपको आवश्यक सामग्री एवं उपकरण लिखना पड़ता है, जो कि आपको प्रैक्टिकल के दौरान कौन-कौन से आवश्यक सामग्री एवं उपकरण के बारे में आपको यहाँ पर लिखना है, जो कि आपका कौन-कौन से प्रयोग होते हैं। तो आपका इसेंशियल अपरेटस मटेरियल यानी आप लोग का ये अंग्रेजी में दिया गया है, जिसे आप लोग आवश्यक उपकरण और सामग्री बोलते हैं। तो आपका यहाँ पर दिया गया है पहला में पेचकस, जिसे आप लोग स्क्रू ड्राइवर बोलते हो, और आपका दिया गया कम्बिनेशन प्लायर, संयोजन पेचकस, चलित star delta starter, PVC copper तार के टुकड़े और परीक्षण लैंप आपकी जरूरत यहाँ पर पड़ने वाला है। और इसका फ्रेंड्स आपका सुरक्षा सावधानियाँ निर्देश भी आपको लिखना है, सेफ्टी प्रिकॉशंस इंस्ट्रक्शंस आपको भी लिखना है, जो कि आपको प्रैक्टिकल के दौरान कौन-कौन से सावधानियाँ को अपनाना है। तो आपका यहाँ पहला दिया गया है, सभी कांटेक्ट पॉइंट साफ व ठीक हो ताकि कार्य क्षमता सुचारू रहे। जैसा कि फ्रेंड्स आपका जो मोटर का कांटेक्ट पॉइंट है वो आपका यहाँ पर साफ एवं सुथरा होना चाहिए। अगर आपको वहाँ पे कचरा है तो उसको साफ कर लेना चाहिए, इसके बाद ही आपको वहाँ पर कार्य करना है। दूसरा है ओवरलोड रिले की सेटिंग मोटर की धारा के अनुसार व्यवस्थित यानी एडजस्ट करें। और तीसरा है स्टार में एक से और दो क्वायल और डेल्टा में दो व तीन क्वायल का संयोजन करें। और फ्रेंड्स आपका जो ये उद्देश्य, परिचय, आवश्यक सामग्री एवं उपकरण, सुरक्षा सावधानियां के बाद आपका आता है कार्य विधि, जिसे आप लोग वर्किंग मेथड बोलते हैं, जो कि फ्रेंड्स आप लोग प्रैक्टिकल को किस प्रकार करते हैं एक एक पॉइंट के बारे में यहाँ पर आपको उसी प्रकार लिखना है कार्य विधि में, जो कि आपका पहला में दिया गया है सर्वप्रथम नेम प्लेट को देखते और विवरण को नोट करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आपको नेम प्लेट कहाँ पर देखना है, मोटर के नेम प्लेट पे आपको देखना है कि मोटर कितने एचपी का है, कितने फेस का है, कितना उसका आरपीएम है, ये सब आपको देख लेना है और नोट कर लेना है। इसका फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दूसरा दिया गया है, जो कि कार्यविधि में दूसरा आपका यहाँ पर दिया गया है, ऊपरी कवर को हटाते और सभी भागों को देखते हैं। तीसरा है इसमें तीन नो बोल्ट क्वायल एनबीसी आपका लगे होते हैं, उनकी परीक्षण लैंप से जांच करते हैं। चौथा है तीनों क्वायल के ऊपर कांटेक्ट पॉइंट और धातु की पत्तियां लगी होती है, सभी के संयोजन चेक करते हैं और उनका चित्र बनाते हैं। पांचवा दिया गया है एक क्वायल के एक ओर सप्लाई के तीन सिरे होते हैं और दूसरी व तीसरी क्वायल की ओर मोटर के लिए छह सिरे A A one B one C one और A two B two C two निकले होते हैं। छठवां आपका दिया गया है ओवरलोड क्वायल टाइम रिले ऑफ ऑन पुश बटन को देखते हैं और उनके संयोजनों का चेक करते हैं। सातवां दिया गया है, इसमें एक कॉयल प्रत्येक समय कार्य करता है, परंतु दूसरा स्टार्ट के समय और तीसरा रन स्थिति के समय कार्य करता है। और फ्रेंड्स ये आप लोगों का हो गया कार्य विधि, जो कि इस प्रकार आपको लिखना है। और फ्रेंड्स आप लोग जब एग्जाम देते हैं तो उसके बाद आपका रिजल्ट आता है, सेम इसी के फ्रेंड्स आपको यहाँ पर यहाँ पर रखना है कि आपका जब प्रैक्टिकल हो जाता है ये सब लिखने के बाद तो आपका यहाँ पर रिजल्ट परिणाम भी आपको लिखना पड़ता है। तो आपका परिणाम ऐसे लिखेंगे, स्वचालित ऑटोमेटिक जिसे आप लोग बोलते हैं, स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग करके मोटर का प्रचालन सफलतापूर्वक संपन्न किया गया। और फ्रेंड्स ये सब लिखने के बाद आपको जैसा आप लोग प्रैक्टिकल का कनेक्शन करते हैं सेम उसी प्रकार आपको यहाँ पर एक ड्राइंग को बना देना है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों का यही एग्जाम में आता है क्वेश्चन तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और आप लोग अपने एग्जाम में बना दीजिएगा और आप लोग इसे समझ लीजिएगा कि किस प्रकार कनेक्शन को करना है। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो आप लोग इसे एक लाइक कर लें और फ्रेंड्स इसे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट को मालूम हो जाए कि उनके प्रैक्टिकल के एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं और अगर ये क्वेश्चन आता है तो वो अपने एग्जाम में फटाक से पुटअप कर लेंगे और एग्जाम में नंबर उठा लेंगे। तो आप लोग इसे अपनी शेयर कर दें सभी स्टूडेंट को। और फ्रेंड्स आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि मोटर को कनेक्शन किस प्रकार करना है, उसकी जांच किस प्रकार करना है लैंप के द्वारा, स्पार्किंग के द्वारा और लोडिंग के द्वारा। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो को उसको देखना जरूर है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो आप लोग इसे एक लाइक कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाला आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें। तब तक के लिए फ्रेंड्स मिलते हैं नई नॉलेज के साथ नए वीडियो में।